हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? तो हम लोग पढ़ रहे हैं रिडॉक्स रिएक्शन और रिडॉक्स रिएक्शन में पढ़ रहे हैं टाइट्रेशन। टाइट्रेशन कहो, वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस कहो, दोनों में कोई फ़र्क नहीं है। टाइट्रेशन सिखाया था कि टाइट्रेशन होता क्या है। टाइट्रेशन बेसिकली एक रिएक्शन है। कोई एक सब्सटेंस होगा ए जो कि दूसरे सब्सटेंस बी के साथ रिएक्ट करेगा। वो रिएक्शन यदि धीरे धीरे हो रहा है उसी को टाइट्रेशन कहते हैं। जैसे नीचे में एसिड सॉल्यूशन लिया हुआ है, ऊपर से ड्रॉप बाय ड्रॉप एक बेस का सॉल्यूशन ऐड कर रहे हो तो धीरे धीरे एसिड और बेस के बीच में रिएक्शन होगा, इसी को कहते हैं टाइट्रेशन। तो पहले तरह के टाइट्रेशन जो हम लोग पढ़ रहे थे वो रिडॉक्स टाइट्रेशन है। रिडॉक्स टाइट्रेशन का मतलब क्या? एक ऑक्सीडेंट होगा और दूसरा रिडक्टेंट होगा, यानी एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा और दूसरा रिड्यूसिंग एजेंट होगा। मान लो एक सब्सटेंस ए जो है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और बी रिड्यूसिंग एजेंट है, दोनों को आपस में मिलाएंगे तो दोनों के बीच का जो रिएक्शन होगा ना, उसी को हम लोग बोलेंगे रिडॉक्स टाइट्रेशन। कोई भी टाइट्रेशन हो, रिडॉक्स टाइट्रेशन हो या एसिड बेस का टाइट्रेशन हो या दुनिया का कोई भी टाइट्रेशन हो, उस केस में एक ही फंडामेंटल को आपको लागू करना है। और फंडामेंटल क्या है? नंबर ऑफ इक्विवेलेंट बराबर होना चाहिए। ए और बी रिएक्ट किया, ए बी के साथ टाइट्रेशन किया, तो ए और बी का इक्विवेलेंट इक्विवेलेंट पॉइंट पर ना बराबर होना चाहिए, नंबर ऑफ इक्विवेलेंट बराबर होना चाहिए। तो उसके लिए कुछ फार्मूला था, नंबर ऑफ इक्विवेलेंट को बराबर करना है तो कैसे करोगे? तीन फार्मूला था, N one V one equal to N two V two. अगर क्वेश्चन में नॉर्मेलिटी की बात करता, वॉल्यूम की बात करता, तो दोनों का इक्विवेलेंट के लिए N one V one equal to N two V two कर दो। अगर इक्विवेलेंट बोलोगे तो वॉल्यूम लीटर में होगा, और यदि यही वॉल्यूम को एम एल में लिखोगे तो मिली इक्विवेलेंट कहेंगे। एक फार्मूला तो ये। दूसरा फार्मूला, अगर क्वेश्चन में मोलारिटी दिया तो मोलारिटी गुने वॉल्यूम गुने एन फैक्टर पहले वाले का, it is equal to molarity गुने वॉल्यूम गुने एन फैक्टर दूसरे वाले का, है कि नहीं। और यदि अगर मोल दे दिया तो नंबर ऑफ इक्विवेलेंट के लिए फार्मूला मोल गुने एन फैक्टर पहला वाला सब्सटेंस का, मोल गुने एन फैक्टर दूसरे वाले सब्सटेंस का। यही तीन फार्मूला हम लोग फ्रिक्वेंटली इस्तेमाल करेंगे और इन्हीं तीन फार्मूला से आपका टाइट्रेशन का सारा क्वेश्चन होने वाला है। यानी बेसिकली एन फैक्टर पर कमांड आपको होना चाहिए बढ़िया से, जो कि काफ़ी डिटेल में आप लोगों ने पढ़ा है। तो उसी क्रम में कुछ और न्यूमेरिकल हम लोग ले रहे हैं रिडॉक्स टाइट्रेशन का ही, जिसमें कि अगला क्वेश्चन है जो IIT एडवांस में पूछ चुका है। क्या क्वेश्चन है भाई? Calculate number of mole of Mohr salt. ये जो मोर सॉल्ट है ना, इनऑर्गेनिक का एक सॉल्ट होता है। ये आपको इनऑर्गेनिक जब पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि होता क्या है। इसका फार्मूला मैं अभी यहाँ पर लिखूंगा, उसको याद भी कर लेना।
Required per mole of K two C R two O seven, ये तो बहुत बार न्यूमेरिकल्स में आ चुका है। Potassium dichromate K two C R two O seven in acid solution, यानी K two C R two O seven के एक मोल, पर मोल का मतलब एक मोल के लिए मोर सॉल्ट की कितनी रिक्वायरमेंट होगी जिससे कि दोनों के बीच में हंड्रेड परसेंट रिएक्शन हो जाएगा। तो ये भी एक टाइट्रेशन ही हुआ। अब रही बात मोर सॉल्ट की, रिएक्शन पता रहेगा, फार्मूला पता रहेगा तभी तो न्यूमेरिकल करोगे। ये जो मोर सॉल्ट है ना, ये होता है F E S O four, double salt इसको कहते हैं, दो सॉल्ट को मिलाकर बनता है N S four two S O four, ferrous sulphate, ammonia sulphate, और इसमें सिक्स मॉलिक्यूल वाटर का भी होता है। इसको बोलते हैं मोर सॉल्ट। यही मोर सॉल्ट है ना, मोर सॉल्ट। तो पहली बात कि इसमें कंपाउंड का नाम आपको आना चाहिए। क्या सर क्वेश्चन में कंपाउंड का नाम लिखा हुआ था? नहीं लिखा हुआ था, लेकिन क्वेश्चन देने वाला जब IIT एडवांस में क्वेश्चन दिया था तो ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि आप इनऑर्गेनिक CHEMISTRY भी पढ़ करके आए हो और उसका फार्मूला भी आपको याद है। मोर सॉल्ट का किसके साथ रिएक्शन हो रहा है? K two C R two O seven के साथ। किस मीडियम में? एसिडिक मीडियम में। K two C R two O seven acid medium में ही एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करता है। तो K two C R two O seven वाला क्वेश्चन तो आपने किया ही हुआ है, लास्ट क्लास में किया था। K two C R two O seven का आपको प्रोडक्ट पता है, सी आर थ्री प्लस में जाता है, सी आर थ्री प्लस में, प्लस सिक्स से प्लस थ्री में जाता है, और ये फेरस सल्फेट को ऑक्सीडाइज कर देता है फेरिक सल्फेट में। इस पूरे सब्सटेंस के, मोर सॉल्ट के पूरे सब्सटेंस में जिसका ऑक्सीडेशन होने वाला है, इसी का सिर्फ होता है। जानकारी की बात है। एफी जो कि प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में फेरस सल्फेट, ये भी सिखाया था कि एफी में प्लस टू है, सल्फेट पर माइनस टू, एफी पर प्लस टू, यही Fe plus two Fe three plus में चला जाता है, फेरस से फेरिक हो जाता है और chromium C R three plus में चला जाता है। आपको इतने ही जानने की जरूरत है, इतना ही अगर आपको पता है कि प्रोडक्ट क्या मिलेगा क्रोमियम का और प्रोडक्ट क्या मिलेगा आयरन जो कि प्लस टू है किसमें जाएगा, तो आपका न्यूमेरिकल सॉल्व हो जाता है। अब क्या करेंगे, नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स को बराबर करना है। क्या दिया हुआ है, मोर सॉल्ट का नंबर ऑफ मोल पूछता है, एक्स मान लेंगे, मान लो कि इसका एक्स मोल लिया गया, इस मोर सॉल्ट का एक्स मोल लिया गया है कि नहीं, पर mole of K two C R two O seven, यानी कि इसका एक मोल दिया हुआ है, एक मोल।
तो नंबर ऑफ मोल की बात कर रहा है, तो मोल अगर दिया है, सूत्र क्या, नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स को बराबर करना, जितना इक्विवेलेंट इस सब्सटेंस का होगा उतना ही equivalent K two C R two O seven का भी होगा। इक्विवेलेंट्स को बराबर करते हैं, तो इक्विवेलेंट्स को बराबर करने के लिए कौन सा फार्मूला इस्तेमाल करोगे? दिमाग लगाएंगे, किसके बात कर रहा है, मोल की, तो मोल गुने एन फैक्टर, मोल गुने एन फैक्टर, वही तो इक्विवेलेंट होगा। तो number of mole F E S O four का पहले वाले का मोल गुने एन फैक्टर पहले वाले का, it is equal to number of mole K two C R two O seven का सेकंड का कह दिया, और एन फैक्टर भी इसी का। तो इसका एक मोल तो पता है, एन फैक्टर हमें दोनों को प्राप्त करना पड़ेगा। अब इस कंपाउंड का एन फैक्टर कैसे निकालोगे भाई, जिसको एन एफ वन कह रहे हैं? किसका ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज कर रहा है बच्चे? आयरन का। कितना है? प्लस टू। कितना हो गया? थ्री प्लस। तो चेंज कितना हुआ? एक ही का, और सिर्फ एक ही एलिमेंट का ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज कर रहा, बाकी किसी का नहीं कर रहा। तो इसका मतलब ये है कि एक ही एलिमेंट का जब चेंज करता है तो ऑक्सीडेशन स्टेट का चेंज देखो, तीन में से दो को घटा दो, मैग्नीट्यूड ले लो, कितना हो गया वन, और नंबर ऑफ एटम आयरन का कितना वन, तो वन गुने one that is equal to one. तो एन फैक्टर आपको इस मोर सॉल्ट का मिल गया। ये याद कर लेना कि कभी भी मोर सॉल्ट एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ रिएक्ट करता है, जैसे K two C R two O seven के साथ, तो वो ऑक्सीडाइज हो करके एफ ई प्लस टू से एफ ई थ्री प्लस में जाता है और उसका एन फैक्टर पूरे कंपाउंड का मोर सॉल्ट का वन के बराबर होता है, है कि नहीं। अब रही बात इसका एन फैक्टर का, जिसको एन एफ टू कह रहे हैं, किसका ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज कर रहा है? पोटेशियम का तो कांस्टेंट होता है प्लस वन कंपाउंड में, ऑक्सीजन का जनरली माइनस टू होता है, तो एक ही तो बचा कौन? क्रोमियम। तो यहाँ पर क्रोमियम का ऑक्सीडेशन स्टेट बहुत बार सिखाया, चलो एक बार फिर से सिखाते हैं। क्या करोगे, रफ में लिख लिया K two C R two O seven, किसका ऑक्सीडेशन स्टेट चाहिए? क्रोमियम का। निकालने आता है। पोटेशियम का एक का एक तो दो का दो, क्रोमियम का एक का एक्स मान लो तो दो है तो टू एक्स एंड माइनस सात दूना चौदह, ऑक्सीजन का एक पर होता है माइनस टू तो सात पर माइनस चौदह, it is equal to total charge zero, तो एक्स का वैल्यू निकालोगे तो कितना हो गया प्लस सिक्स। यानी क्रोमियम पर यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट जो है ना बच्चे वो प्लस सिक्स है, जो कि प्लस थ्री में चला गया। कितने का चेंज हुआ? एक एटम के अनुसार तीन का चेंज हुआ। नंबर ऑफ एटम से भी मल्टीप्लाई करते हैं, किसका एटम, ऑक्सीजन का कि क्रोमियम का कि पोटेशियम का, जिसका ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज कर रहा है। किसका चेंज कर रहा है? क्रोमियम का। कितने एटम है? दो एटम। किससे गुना कर दिया? दो से, तो एन फैक्टर छः हो गया। अब बस एन फैक्टर का वैल्यू पुट करो, नंबर ऑफ मोल इसका एक्स माने थे, एन फैक्टर निकाल लिया कि एक है, K two C R two O seven का नंबर ऑफ मोल एक है और एन फैक्टर छः है, तो एक्स का वैल्यू छः आ गया, यानी छः मोल के बराबर हमें मोर सॉल्ट की रिक्वायरमेंट होगी जो कि एक mole K two C R two O seven के साथ कंप्लीटली रिएक्ट करेगा। इस तरह का क्वेश्चन IIT एडवांस में बहुत पूछता है और ये IIT एडवांस का ही क्वेश्चन है, नोट कीजिए। अगला क्वेश्चन बहुत बड़ा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन भी IIT एडवांस में ही पूछा गया है। IIT एडवांस में थोड़े क्वेश्चन जो होते हैं डिफ़िकल्ट होते हैं, तो ये जो क्वेश्चन मैं अभी ले रहा हूँ ये उन बच्चों के लिए नहीं है जो कि मेडिकल के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं या JEE मेन का प्रिपरेशन कर रहे हैं, ये उनके लिए है जो कि JEE एडवांस का प्रिपरेशन कर रहे हैं। क्वेश्चन बड़ा होता है, बहुत सारा चीज़ों का इसमें एप्लीकेशन होता है। देखो भाई क्या कहता है, टेन ग्राम ब्रास, ये जो ब्रास होता है ना एक एलॉय है, मिश्र धातु है, किसका? कॉपर और जिंक का। पता होना चाहिए इनऑर्गेनिक CHEMISTRY से। ऐसे IIT एडवांस में जब क्वेश्चन ये पूछा था तो लिखा हुआ था कि एलॉय है किसका, कॉपर और जिंक का। तो टेन ग्राम ऑफ ब्रास, यानी मान लो कि एक ब्रास है, सिक्का है दस ग्राम का, उसमें कॉपर और जिंक मौजूद है। Was put in one litre of dilute H two S O four solution. क्या किया कि उसको एक litre dilute H two S O four solution में पुट कर दिया। डाइल्यूट का मतलब जिसमें कि सॉल्वेंट पानी ज़्यादा है और एच टू एस ओ फोर की मात्रा कम है, तो एच टू एस ओ फोर में दस ग्राम ब्रास को डाल दिया। वो ब्रास में क्या था? कॉपर था और जिंक था। अब आगे बढ़ते, ten M L of this solution, है ना, बनाया एक लीटर सॉल्यूशन। एक लीटर डाइल्यूट सॉल्यूशन में यदि आपने दस ग्राम सिक्का को डाला तो एक लीटर सॉल्यूशन बना, लेकिन क्या कहता है, ten M L of this solution, दस एम एल उस सॉल्यूशन में से निकाला जो कि एक लीटर सॉल्यूशन था, एक हज़ार एम एल सॉल्यूशन बनाया लेकिन उसमें से निकाला दस एम एल, है कि नहीं। Was mixed with excess K I solution, potassium iodide के साथ रिएक्शन करवा दिया जो कि के आई एक्सेस में था। तो के आई यदि एक्सेस में था तो दस एम एल जो सॉल्यूशन रहा होगा और उस सॉल्यूशन में के आई जिसके साथ रिएक्ट करेगा वो तो लिमिटिंग रहा होगा। क्यों? क्योंकि एक्सेस के आई है। तो ऐसा समझना पड़ेगा। Liberating I two and C U plus, ये दे दिया, सी you plus ion दे दिया और आई टू, यानी प्रोडक्ट क्या मिला, आई टू और सी you plus. कहाँ से? के आई सोल्यूशन डाला दस एम एल सॉल्यूशन में। दस एम एल सॉल्यूशन में क्या था? दस एम एल सॉल्यूशन में पड़ा हुआ था कॉपर, जिंक और उसमें एक litre H two S O four जो डाला था उसको द-, उसी में से दस एम एल निकाला है। तो ये एच टू एस ओ फोर ना सी यू को सी यू प्लस टू में ऑक्सीडाइज कर देता है, सी यू को सी यू प्लस टू में ऑक्सीडाइज कर देता है। ये जानने वाली बात है, इनऑर्गेनिक CHEMISTRY से आपको आना चाहिए, यानी इसमें बहुत सारा नॉलेज चाहिए।
तो वो 10 M L solution K I solution के साथ जब रिएक्ट किया तो क्या प्रोड्यूस किया, प्रोडक्ट हो गया आई टू और सी यू प्लस, जो कि रिएक्शन दिया हुआ है। IIT में रिएक्शन दोनों दे दिया था, दो, दो रिएक्शन यहाँ पर हो रहा था, वो दिया हुआ था। अब जो लिबरेटेड आई टू है, लिबरेट होने का मतलब क्या, जो प्रोडक्ट बना, लिबरेट होने का मतलब स्वतंत्र हो गया, प्रोडक्ट बना। तो ये जो लिबरेटेड आई टू है, देखो ये लिबरेट जो आई टू हुआ, requires 10 M L of 0.1 N, N का मतलब क्या, नॉर्मलिटी इस बार दिया, N A two S two O three solution. N A two S two O three को हाइपो भी कहते हैं, हाइपो, हाइपो सोल्यूशन है ना, इसका नाम है हाइपो। तो वो जो आई टू लिबरेट हुआ, यहां देखो आई टू लिबरेट हुआ, किसके साथ रिएक्शन करवाया, N A two S two O three के साथ, यही कह रहा। तो N A two S two O three की जो नॉर्मलिटी की जरूरत थी वो 0.1 नॉर्मल था और उसका वॉल्यूम 10 एम एल चाहिए था टाइट्रेशन करवाने के लिए। यानी आई टू जो लिबरेट होगा ना, या आई टू पूरा का पूरा N A two S two O three के साथ रिएक्ट करेगा, इसके लिए इसकी नॉर्मलिटी दे दिया N A two S two O three का और इसका वॉल्यूम भी दे दिया। तो कहता है calculate mass percentage of copper in alloy. अब कॉपर 10 ग्राम में तो कॉपर और जिंक दोनों था, तो कितना मास परसेंटेज कॉपर का उसमें प्रेजेंट था उस एलॉय में, ये पूछता है। बात समझ में आ रही है? देखो क्या कह रहा है, पहले क्वेश्चन को समझना बहुत ज़रूरी है। मैं फिर कह रहा हूँ, जो NEET का प्रिपरेशन कर रहा होगा या JEE मेंस के लिए सिर्फ सोचा होगा तो वो छोड़ सकते हैं। ये क्वेश्चन सिर्फ उनके लिए है जो कि बच्चा IIT एडवांस का प्रिपरेशन कर रहा है, है ना, उसमें ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं। क्या ये रहा है, पहले क्वेश्चन को समझोगे, क्वेश्चन को एक बार लिख लेना, स्क्रीनशॉट लेना, क्योंकि जब मैं मिटाऊंगा तभी लिख पाऊंगा। यहाँ पर क्वेश्चन को मैं यहाँ पर समझाता हूँ डायग्राम से क्या क्या कहता है। देखो बच्चे क्या कह रहा है, कह ये रहा है कि 10 ग्राम का हमारे पास एक एलॉय था, इस 10 ग्राम में जिंक था और कॉपर था, है कि नहीं। इसको 1000 एम एल, 1 लीटर का मतलब क्या, 1000 M L H two S O four में डुबो दिया तो सॉल्यूशन बन गया 1000 एम एल। अब इसमें से 10 एम एल निकाला, तो तुम्हें पता होना चाहिए इसमें से 10 एम एल जो निकाला ना, तो 10 एम एल जो सॉल्यूशन का रहा वो किसका रहा, ये H two S O four C U को ऑक्सीडाइज कर देता है सी यू प्लस टू में, तो 10 M L C U plus two solution यहाँ पर हमको मिल गया। और भी दूसरा चीज भी है, जिंक भी ऑक्सीडाइज फॉर्म में होगा, लेकिन रिएक्शन जो है सी यू प्लस टू की बात कर रहा है तो उसी को सिर्फ लेंगे। तो सी यू प्लस टू जो 10 M L C U plus two, C U से सी यू प्लस टू में गया, 10 एम एल सोल्यूशन पूरा है उसमें कि सी यू टू प्लस भी पड़ा हुआ है, जिंक भी पड़ा हुआ है, सारे के सारे इसमें पड़े हुए हैं, है कि नहीं। तो सारा 10 एम एल में सी यू प्लस टू का भी सोल्यूशन है और अदर्स भी, अदर्स, अदर्स का मतलब क्या, जिंक वगैरह सब इसमें था। अब इसमें ऐड कर दिया क्या भाई, excess K I solution, excess K I solution ये ऐड कर दिया। अब के आई भाई साहब जो है ना, सी यू प्लस टू के साथ रिएक्शन किया, 10 M L C U plus two, ये तो एक हज़ार एम एल था ना यहाँ पर, तो एक हज़ार एम एल में से 10 एम एल के अनुसार ही तुम्हारे पास आंसर आएगा, क्योंकि 10 एम एल का ही टाइट्रेशन हुआ है। तो 10 M L C U plus two का सॉल्यूशन, और भी दूसरा चीज़ है, लेकिन रिएक्शन जो होगा के आई का सी यू प्लस टू के साथ ही होगा। ये C U plus two K I के साथ रिएक्शन किया, तो के आई जो है इसको रिड्यूस कर दिया सी यू प्लस में और खुद ऑक्सीडाइज हो गया आई टू में, ये कह रहा है। अब ये जो आई टू लिबरेट हुआ, यही लिबरेटेड कह रहा है, ये जो आई टू लिबरेट हुआ, आई टू, ये आई टू लिबरेट जो है उसके साथ रिएक्शन किसका हुआ, N A two H two O three के साथ रिएक्शन हुआ। अब ये जो N A two H two O three है ना, इसको कन्वर्ट कर दिया एन ए आई में और N A two S four O six में। इनऑर्गेनिक का बड़ा पॉपुलर रिएक्शन है ये वाला, आई टू और N A two H two O three वाला। और कभी भी इस तरह का रिएक्शन होता है जिसमें कि आयोडीन और N A two H two O three का आपस में रिएक्शन हो रहा है और किसी को एस्टिमेट करते हैं, जैसे यहां पर कॉपर का एस्टिमेशन हो रहा है, तो इस पूरे प्रोसेस को आयोडी, आयोडोमेट्री कहते हैं। Iodo, iodometry, it is called iodometry. लेकिन ऐसे कभी पूछता नहीं है कि क्या कहते हैं, पूरे प्रोसेस को एक नाम से पुकारते हैं, आयोडोमेट्री। ये कह रहा, कह ये रहा है कि N A two H two O three की जो नॉर्मेलिटी है 0.1 नॉर्मल है, ये दे दिया, और इसका वॉल्यूम भी दे दिया 10 एम एल है, है कि नहीं। तो क्या सिखाया था, किसी भी क्वेश्चन को करने वाला, टाइट्रेशन वाला क्वेश्चन को करने के लिए एक रिएक्शन में सबका इक्विवेलेंट बराबर होता है, है कि नहीं। तो जितना equivalent N A two H two O three का होगा उतना ही इक्विवेलेंट आई टू का भी होगा, और जितना इक्विवेलेंट ये वाला आई टू और ये वाला आई टू में क्या फर्क है, दोनों में कोई फर्क नहीं है, दोनों सेम ही है। ये वाला आई टू और ये वाला आई टू दोनों सेम ही है।
तो दोनों आई टू अगर सेम है तो दोनों जगह number of mole I two का क्या होगा, सेम होगा। और यदि आई टू का यहाँ पर एन फैक्टर एन फैक्टर यदि सेम ही हुआ तो दोनों का इक्विवेलेंट भी सेम होगा। तो आई टू का क्या एन फैक्टर यहाँ पर निकाल सकते हैं, निकाल सकते हैं। यहाँ पर आयोडीन का ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो है और यहाँ पर कितना है, माइनस वन, इस पर प्लस वन, इस पर माइनस वन। तो इसका अगर एन फैक्टर निकालोगे तो एक के अनुसार एक का चेंज है माइनस वन, ये जीरो, तो दो के अनुसार कितना, दो का चेंज, तो एन फैक्टर यहाँ पर दो है। यहाँ से आई टू से के आई में अगर जाओगे तो यहाँ पर भी आयोडीन का माइनस वन है और यहाँ पर क्या है, जीरो। तो जब प्रोडक्ट का देखते हैं तो रिएक्टेंट के साइड में आते हैं, तो इसका भी एन फैक्टर अगर देखोगे तो एक आयोडीन के अनुसार चेंज एक का, तो दो के अनुसार एन फैक्टर दो, यानी यही वाला आई टू यहाँ पर रिएक्ट कर रहा है। तो दोनों का अगर मोल सेम हुआ, मोल तो सेम होगा ही होगा, वही आयोडीन है, मास सेम होगा, मोल सेम होगा, लेकिन यदि एन फैक्टर भी सेम हुआ तो दोनों का इक्विवेलेंट क्या होगा, सेम होगा। यानी इसका इक्विवेलेंट इसका इक्विवेलेंट दोनों बराबर होगा और ये दोनों सेम ही है, तो इसका इक्विवेलेंट और ये जो कॉपर है उसका इक्विवेलेंट क्या होगा, बराबर होगा। पहले ध्यान से सुनो, एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है और एडवांस के लिए कॉन्सेप्ट याद रखना है। दो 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 इसमें रिएक्शंस हैं, तो ये वाला आई टू और ये वाला आई टू सर सेम है तो मोल तो सेम होगा, ये बात समझ में आती है। क्या इक्विवेलेंट भी सेम होगा? तो इक्विवेलेंट सेम हो भी सकता है, इक्विवेलेंट सेम नहीं भी हो सकता है। इक्विवेलेंट सेम हो भी सकता है, इक्विवेलेंट सेम नहीं भी हो सकता है। मोल तो सेम होगा क्योंकि सब्सटेंस वही है। तो किस केस में इक्विवेलेंट सेम होगा? जबकि दोनों जगहों पर उसी सब्सटेंस का एन फैक्टर सेम है, तो एन फैक्टर अगर सेम है तो इक्विवेलेंट सेम होगा। यदि एन फैक्टर डिफरेंट हो जाए, जैसे यहाँ कुछ और प्रोडक्ट होता, क्या ही नहीं बल्कि कुछ और होता, और एन फैक्टर आई टू का डिफरेंट हो जाता, तो उस केस में इक्विवेलेंट बराबर नहीं होगा लेकिन मोल बराबर होगा। मोल तो वही अगर सब्सटेंस है तो मोल और मास तो बराबर होगा, लेकिन इक्विवेलेंट दो रिएक्शन में एक ही सब्सटेंस का बराबर तभी होगा जबकि एन फैक्टर सेम होगा। बात समझ आई? अब जरा देखो, दस एम एल के हिसाब से सोचो, दस एम एल सॉल्यूशन जो कि किसका था, सी प्लस टू का, के अनुसार दस एम एल सॉल्यूशन जो ओरिजिनल सॉल्यूशन तुमने बनाया था उसके अनुसार अनुसार जितना इक्विवेलेंट आई टू का होगा, है ना, equivalent of I two it would be equal to equivalent of Na two H two O three and it will be equal to इसका और इसका एक रिएक्शन में सबका इक्विवेलेंट बराबर होता है, तो equivalent of C U plus two है कि नहीं।
और नंबर ऑफ इक्विवेलेंट के लिए क्या फार्मूला, नॉर्मेलिटी गुने वॉल्यूम। यानी बेसिकली यहाँ से इक्विवेलेंट तुमको मिल गया, किसका, सी यू प्लस टू का, किसके बराबर, number of equivalent of N A two S two O three के बराबर। कैसे निकालते हो, यदि नॉर्मेलिटी दिया तो नॉर्मेलिटी गुने वॉल्यूम, यानी 0.1 नॉर्मेलिटी, वॉल्यूम कितना 10 एम एल, लीटर में करोगे तो ten to power minus three, क्योंकि इक्विवेलेंट लिखे हो तो इक्विवेलेंट के लिए वॉल्यूम लीटर में होना चाहिए। यानी कि ten to the power minus three equivalent तुम्हारे पास सी यू प्लस टू का पड़ा हुआ था 10 एम एल ओरिजिनल सॉल्यूशन में, 10 एम एल में। तो इसीलिए अगर हम कहें हमारा जो सॉल्यूशन था ओरिजिनल जिसमें कि 10 ग्राम आपने सिक्का डाला था, वो 10 एम एल था कि 1000 एम एल था, 1000 एम एल था। तो 1000 एम एल ओरिजिनल सॉल्यूशन के अनुसार, 1000 एम एल सॉल्यूशन के अनुसार, यानी according to 1000 original solution, number of equivalent यानी equivalent of C U plus two जो होगा कितना होगा, सीधी सी बात है यार, 10 एम एल में ten to power minus three है तो एक एम एल में बटा दस, तो एक हज़ार में कितना गुने एक हज़ार है कि नहीं। यानी बेसिकली 0.1 इक्विवेलेंट कॉपर प्लस टू का, सी यू प्लस टू का पड़ा हुआ था इसमें ऑक्सीडाइज होने के बाद। तो जितना सी यू प्लस टू होगा वो कहाँ से आया, कॉपर से आया। तो कॉपर का हो या सी यू प्लस टू का हो, दोनों का मोल क्या होगा, बराबर ही होगा। यहां हमें क्या मिला, इक्विवेलेंट मिला। यदि इक्विवेलेंट से मोल मिल जाए तो मोल से हम मास निकाल सकते हैं, और यदि मास मिल गया तो मास का परसेंटेज निकाल सकते हैं। क्या मिला, इक्विवेलेंट मिला। तो नंबर ऑफ मोल कैलकुलेट करने के लिए हमें क्या चाहिए, एन फैक्टर। तो क्या इसका एन फैक्टर निकाल सकते हो? यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है, प्लस टू। एक एटम पर जो चार्ज है वही उसका ऑक्सीडेशन स्टेट है। यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन है, तो एन फैक्टर प्लस टू से प्लस वन यानी कितना, वन। तो यहाँ पर आपको क्या मिल गया, इक्विवेलेंट मिल गया। क्या नंबर ऑफ मोल निकाल पाओगे? बिल्कुल निकाल लेंगे, है कि नहीं। तो देखो अब जगह तो इसमें है नहीं, इसी में हमें मिटा कर लिखना पड़ेगा। देखो साहब, अब हमें क्या चाहिए? नंबर ऑफ मोल चाहिए। मोल किसका? सी प्लस टू का। मोल कैसे निकालते हो? जितना नंबर ऑफ इक्विवेलेंट होता है उसको एन फैक्टर से डिवाइड कर देते हो, क्योंकि इक्विवेलेंट के लिए मोल गुने एन फैक्टर, तो मोल के लिए equivalent divide by N factor. अब नंबर ऑफ इक्विवेलेंट जो है, नंबर ऑफ इक्विवेलेंट वो आपको मिल चुका है 0.1 और एन फैक्टर भी सी प्लस टू का मिला 1, यानी जितना इक्विवेलेंट उतना ही नंबर ऑफ मोल इस केस में आ गया 0.1 मोल। अब मोल मिल गया तो मास मिल जाएगा ना बच्चे। किसका मास? Mass of copper. Copper का मास कहो या सी प्लस टू का मास कहो, चार्ज आने से मास थोड़ी ना चेंज करेगा, दोनों सेम ही होगा, और इसी सी से सी प्लस टू बना है। तो मास आप कैसे निकालते हो? मोल गुने मोलर मास, यानी 0.1 को मोलर मास कितना, एटॉमिक मास का न्यूमेरिकल वैल्यू मोलर मास के बराबर, कॉपर का 63.5 होता है, इतना ग्राम, यानी कितना ग्राम हो गया? 6.35 ग्राम, है कि नहीं? क्या मिल गया? मास मिल गया। किसका? कॉपर का। कितने में? 10 ग्राम वाले सिक्के में, 10 ग्राम सिक्का था उसमें 6.35 ग्राम मिला। तो परसेंटेज कहता है कि मास परसेंटेज कॉपर का उस 10 ग्राम एलॉय में कितना था। तो मास परसेंटेज निकालने आता है, तो मास परसेंटेज ऑफ कॉपर कैसे कहा था फिर, कैसे निकालते हो? जिसका मास परसेंटेज क्या है उसका मास ऊपर में 6.35 ग्राम, टोटल मास 10 ग्राम का सिक्का था, नीचे में किससे गुना करते हो? 100 से, यानी कि 63.5 मास परसेंटेज कॉपर था। यही इसका आंसर था। मैं फिर कह रहा हूँ, ये क्वेश्चन IIT एडवांस में पूछा था, जिसमें कि बहुत सारे कॉन्सेप्ट की रिक्वायरमेंट है। इसको दो बार तीन बार देखोगे तब जाके बढ़िया समझ में आएगा, है कि नहीं? नोट कीजिए इसको। अगले तरह का जो टाइट्रेशन है वो है एसिड बेस्ड टाइट्रेशन। अब ये जो टाइट्रेशन है सबके लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे NEET की तैयारी कर रहे हो या इंजीनियरिंग, JEE मेंस या एडवांस की तैयारी करो, सबके लिए ये इंपॉर्टेंट है। बढ़िया से देखोगे तो देखो भाई, हमने बताया टाइट्रेशन एक रिएक्शन होता है, धीरे धीरे जो रिएक्शन होता है उसी को टाइट्रेशन कहते हैं। वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस कहो, टाइट्रेशन कहो, कोई फर्क नहीं है। और टाइट्रेशन कभी भी किसी तरह का भी हो, चाहे रिडॉक्स, रिडॉक्स टाइट्रेशन में क्या होगा, एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा, दूसरा रिड्यूसिंग एजेंट होगा। तो चाहे रिडॉक्स टाइट्रेशन हो, चाहे एसिड बेस्ड टाइट्रेशन हो, या कोई भी दुनिया का टाइट्रेशन हो, उसमें एक ही फंडामेंटल है कि नंबर ऑफ इक्विवेलेंट को बराबर कर देना है। तो यहाँ पर भी क्या होगा, नीचे एसिड पड़ा हुआ होगा, ऊपर से drop by drop base add करेंगे, या नीचे बेस पड़ा है ऊपर से drop by drop acid add करोगे, तो नंबर ऑफ इक्विवेलेंट एसिड और बेस का बराबर होगा। और नंबर ऑफ इक्विवेलेंट का फार्मूला तुमको पता है।
यानी इस केस में भी जितना इक्विवेलेंट एसिड का होगा बच्चे उतना ही इक्विवेलेंट किसका होगा, बेस का। यही थ्योरी है, सब जगह थ्योरी यही लगना है। और नंबर ऑफ इक्विवेलेंट के लिए तुम्हारे पास फार्मूला है, तीन फार्मूला, तीनों में से कोई लगा दिया, जिसके अनुसार भी जो भी डेटा दिया उसके अनुसार फार्मूला लगा दिया और आंसर आ जाता है। जैसे एक क्वेश्चन से समझते हैं, एक नहीं एक से ज़्यादा क्वेश्चन लेंगे। Question number one, calculate number of mole of H two S O four required to completely react with 5 mole of NaOH। अब जरा देखो क्वेश्चन में क्या है, किसके किसके बीच में रिएक्शन हो रहा है, क्या ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट है? नहीं, एक एसिड है दूसरा बेस है, इतना तो पहचानने आता ही है बच्चे तुम्हें। NaOH क्या हो गया, बेस हो गया। H two S O four क्या हो गया, एसिड हो गया। ये एसिड है और ये बेस है, तो एसिड और बेस का रिएक्शन है, तो दोनों का इक्विवेलेंट क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। जितना equivalent H two S O four का कैसे सॉल्व करोगे, बहुत आसान है। जितना equivalent H two S O four का उतना ही इक्विवेलेंट किसका, NaOH का। अब बात रह गई कि इक्विवेलेंट के लिए कौन सा फार्मूला इस्तेमाल करें, तो देखो ना क्वेश्चन में क्या दिया, मोल की बात कर रहा या वॉल्यूम की बात कर रहा, मोलरिटी की बात कर रहा, नॉर्मेलिटी की बात कर रहा, किसकी बात कर रहा। तो क्वेश्चन में मोल की बात कर रहा, तो मोल गुने एन फैक्टर, इक्विवेलेंट के लिए क्या फार्मूला, मोल गुने एन फैक्टर। तो मोल गुने एन फैक्टर इधर भी रखा और मोल गुने इसका भी मोल ही पूछ रहा है, तो मोल गुने एन फैक्टर इधर भी रख दिया, इसको सेकंड कह दिया और इसको फर्स्ट कह दिया। तो इसका मोल पूछता है एक्स मान लो H two S O four का। N factor H two S O four का क्या सिखाया था, कितने एच प्लस है, दो एच प्लस है। तो एसिड और बेस का एन फैक्टर पहचाना तो बहुत आसान है। एसिड में तुम्हें एच प्लस देखना और बेस में क्या देखना है, बेस में देखना है कितना ओ एच माइनस है। तो जितना भी एच प्लस है और मैक्सिमम जितना जा सकता है, टाइट्रेशन में कुछ भी नहीं लिखा, रिएक्शन नहीं दिखा, तो हम माने कि हंड्रेड परसेंट उसका एच गायब हो जाएगा। तो H two S O four में दो एच है तो दोनों एच प्लस गायब होगा, तो एन फैक्टर दो। एन ओ एच में तो एक ही ओ एच माइनस है और कोई ऑप्शन ही नहीं, तो एक ही ओ एच माइनस जाएगा। तो H two S O four का एन फैक्टर टू हुआ, दो एच प्लस है, है ना।
अब इसका मोल तो दिया है NaOH का 5 मोल और एन फैक्टर एक ही OH माइनस है NaOH में, सिखाया था एन फैक्टर शुरुआत में एसिड और बेस के लिए, तो एक पाँच गुने एक, यानी बेसिकली x का वैल्यू आ गया पाँच बटा दो, यानी कि 2.5 मोल की रिक्वायरमेंट होगी। यही आंसर हो गया। और क्या, नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स को बराबर करना ही सारे क्वेश्चन में पड़ता है, न्यूमेरिकल्स होते जाते हैं। नोट करो। दूसरा question, calculate volume of 2 molar HCl required for titration। देखो यहाँ टाइट्रेशन लिख दिया, टाइट्रेशन कहे रिएक्शन कहे सब बात सेम है। With 500 ml of 0.2 molar calcium hydroxide, है कि नहीं? अब पहले पहचानो कि है क्या। पहली बात तो रिएक्शन है, रिएक्शन कहो टाइट्रेशन कहो सब बात सेम है। अब ये रिडॉक्स टाइट्रेशन है कि एसिड बेस है, तो इतना तो तुम होशियार हो ही गए हो ना बच्चे कि HCl क्या एसिड है, पहचान लिया भाई HCl है, एसिड है। और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड क्या है, बेस है, OH माइनस H plus वो एसिड ये बेस। तो ऐसे रिएक्शन को, ऐसे टाइट्रेशन को, कोई भी टाइट्रेशन को सॉल्व करने का एक ही फार्मूला, एक ही सूत्र, एक ही महासूत्र है, क्या? नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स को बराबर करते हैं। तो यहाँ एसिड और बेस का इक्विवेलेंट बराबर होगा। जितना इक्विवेलेंट, बड़ा इंटरेस्टिंग होता है। एसिड बेस वाला तो और बहुत आसान होता है क्योंकि एन फैक्टर तो देखते के साथ बता सकता है। एन फैक्टर HCl का बताओ कितना, एक ही H plus है तो एक ही ना होगा। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में कितने OH माइनस है, 2 है, तो एन फैक्टर कितना हो गया, 2। तो जितना इक्विवेलेंट, अब देखो वॉल्यूम यहाँ पर किसकी बात करा, ml में, तो ml में दिया रहना तो ml में ही सॉल्व कर लिया करो। यानी एम, अगर ml में वॉल्यूम रखते हो और गुना करते हो मोलरिटी गुने वॉल्यूम गुने एन फैक्टर या नॉर्मेलिटी गुने वॉल्यूम, तो उसको मिली इक्विवेलेंट कहते हैं, यानी M E Q. M E Q का मतलब क्या? मिली इक्विवेलेंट किसका? एसिड का। एसिड कौन है? H C L. It equal to M E Q. M E Q मतलब मिली इक्विवेलेंट किसका? बेस का। बेस कौन है? Calcium hydroxide. यही तो करते रहे, सबका इक्विवेलेंट क्या होता है? बराबर होता है। अब कौन सा फार्मूला इस्तेमाल करेंगे? क्या दिया है? मोलरिटी और वॉल्यूम की बात करा तो मोलरिटी गुने वॉल्यूम गुने एन फैक्टर, इधर भी क्या मोलरिटी गुने वॉल्यूम गुने एन फैक्टर, इसको दो कह दिया और इसको कंपाउंड वन कह दिया। यही तो हर जगह तो यही इस्तेमाल कर रहे हैं यार। मिली इक्विवेलेंट एच सी एल का, एच सी एल का मोलरिटी दिया है दो, वॉल्यूम एम एल में आ जाएगा, यही पूछता है कितना एम एल हमको चाहिए, वॉल्यूम पूछता है। एन फैक्टर एच सी एल में एक ही एच प्लस है तो एक एन, एन फैक्टर वन हो गया। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का मोलरिटी दिया जीरो पॉइंट टू, वॉल्यूम दिया है पाँच सौ एम एल, एम एल में रखे हो इसलिए तो मिली इक्विवेलेंट, तो ये एम एल तो ये भी किसमें आएगा, एम एल में ही आएगा ना, आंसर तुमको एम एल में मिलने वाला है। और एन फैक्टर का सी ए ओ एच टू में दो एच माइनस है तो एन फैक्टर दो हो गया, हो गया। और क्या, ये दो दो कैंसिल हो गया आपस में, तो वॉल्यूम तुम्हारे पास हो गया कितना, डेसिमल हटाओगे नीचे दस यानी हंड्रेड एम एल। और क्या आंसर आ गया एम एल में आंसर। ये टू टू कैंसिल हो गया, नीचे में इसको टेन कर देना, कैंसिल होगा, पचास दूना सौ, यही आंसर हो गया पचास हंड्रेड एम एल। यही अगर लीटर में कहेगा तो लीटर में कितना, जीरो पॉइंट वन लीटर, कन्वर्जन तो तुमको आता है, इजंट it, easy है। इसी तरह से बहुत तरह का क्वेश्चन तुमसे पूछेगा, जैसे क्वेश्चन नंबर थ्री, कैलकुलेट मोलारिटी। देखो इस बार मोलारिटी पूछ लिया, calculate molarity of two litre H two S O four solution which will completely neutralize a basic mixture which was made by mixing 500 ml of 2 molar NaOH solution and 300 ml of 1 molar MgOH2 solution. थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, बड़ा क्वेश्चन है। बड़ा क्या क्वेश्चन है यार, इसमें भी एसिड और बेस का ही सॉल्यूशन को मिला दिया, रिएक्शन वही एसिड और बेस का है। पहले देखते हैं, पढ़ते हैं क्या निकालना है। मोलरिटी निकालना है, किसका, H two S O four solution का, जिसका क्या दिया, वॉल्यूम दिया, कितना लीटर, 2 लीटर। वो किसके साथ रिएक्ट करेगा, न्यूट्रलाइजेशन का मतलब क्या, एसिड और बेस का जब रिएक्शन होता है ना तो उस रिएक्शन को कहते हैं न्यूट्रलाइजेशन। तो न्यूट्रलाइज होने का मतलब है रिएक्शन ही होना, किसके साथ, एक बेसिक मिक्सचर के साथ, यानी बेस एक नहीं बल्कि बेस का मिक्सचर है जिसमें कि दो बेस को मिला दिया, दो को मिला दे, तीन को मिला दे, करने का तरीका वही होगा। दो बेस कौन कौन मिलाया, 500 एम एल एन ओ एच जिसकी मोलरिटी 2 मोलर थी, और 300 एम एल मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जिसका कि मोलरिटी 1 मोलर है। तो कॉन्सेप्ट यही इस्तेमाल करना है, क्या, जितना इक्विवेलेंट एसिड का होगा है ना, उतना ही इक्विवेलेंट आप समेशन करोगे। एसिड एक है और बेस दो है तो दोनों बेस को जोड़ दो। समेशन का मतलब क्या, जोड़, इक्विवेलेंट किसका, बेस का। ये किसका साइन है, समेशन का, मतलब जितना भी बेस है, दो है तो दो बार, तीन है तो तीन बार, सबको इक्विवेलेंट को जोड़ दो, तो सबका बेस का इक्विवेलेंट जोड़ करके टोटल बेस का इक्विवेलेंट मिल जाएगा। तो एसिड है कौन, H two S O four. क्या फॉर्मूला लगाओगे, मोलरिटी गुने वॉल्यूम गुने एन फैक्टर, क्योंकि वॉल्यूम और मोलरिटी की बात कर रहा है तो मोलरिटी हमको नहीं पता, एम मान लिया, एम वन मान लिया, वॉल्यूम we one और एन फैक्टर इसका एन एफ वन कह दिया, इजंट it. अब इसमें दो बेस है तो दोनों का आपको इक्विवेलेंट निकालना है, तो फार्मूला क्या, मोलरिटी गुने वॉल्यूम गुने एन फैक्टर, क्योंकि मोलरिटी और वॉल्यूम की बात कर रहा है तो मोलरिटी गुने वॉल्यूम गुने एन फैक्टर यही लिख देना है। और क्या, पहले वाले का प्लस मोलरिटी गुने वॉल्यूम गुने एन फैक्टर दूसरे बेस का, ये दो बेस है, तीन बेस रहता तो तीन बार, चार रहता तो चार बार, पांच रहता तो पांच बार। एसिड अगर दो रहता तो एसिड को भी दो बार करते, लेकिन एक ही एसिड है, बेस दो है, तो एसिड का इक्विवेलेंट और बेस का इक्विवेलेंट क्या करोगे, बराबर कर दोगे, इजंट it.
तो मोलरिटी इसको टू, टू कह दिया, टू कह दिया, टू कह दिया, इसको थ्री कह दिया, थ्री कह दिया, थ्री कह दिया, नॉमेनक्लेचर ऐसे लिख दिया, वन टू थ्री लिख दिया। तो मोलरिटी इसका पूछता है H two S O four का, ये हमको पता नहीं है, वॉल्यूम तो दे दिया ना, कितना लीटर, दो litre. N factor H two S O four का सब सोच के बताओ, दो होगा कि एक होगा कि तीन होगा। जितना एच प्लस है वो हंड्रेड परसेंट गायब हो जाएगा। कितने H plus H two S O four में दो है, तो एन फैक्टर दो। अब बेस पहला वाला कौन है भाई, एन ओ एच, इसकी मोलरिटी कितनी, दो। वॉल्यूम देखो, अब ये इक्विवेलेंट लिखे हो तो वॉल्यूम लीटर में, इधर लीटर तो इधर भी लीटर। पाँच सौ एम एल का मतलब कितना लीटर, जीरो पॉइंट फाइव। और एन फैक्टर एन ओ एच का कितना ओ एच माइनस है, एक ही है, तो एन फैक्टर वन हुआ। प्लस मोलरिटी एक और बेस है किसका, M G O H two का, कितना दिया, एक मोलर। इसका वॉल्यूम दिया तीन सौ एम एल, लीटर में कितना, जीरो पॉइंट थ्री। और N factor M G O H two, बोलो कितना ओ एच माइनस देगा, दो देगा, तो एन फैक्टर दो हुआ। अब इसी से तुम्हें मोलरिटी हम मिल गया, सॉल्व कर लो, क्या हाँ कुछ दिक्कत है। ये कितना हो गया, दो दूना चार एम वन लिख सकते हैं इसको, और ये हो गया दो में जीरो पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेगा तो वन हो गया, एंड प्लस तीन दूना छः जीरो पॉइंट सिक्स है कि नहीं, यानी वन पॉइंट सिक्स। तो एम वन मिल गया वन पॉइंट सिक्स डिवाइड बाई चार, यानी चार चौका सोलह, जीरो पॉइंट फोर मोलर के बराबर। यही आंसर हो गया है कि नहीं। यानी कभी भी एसिड का मिक्सचर है और बेस का मिक्सचर है और दोनों को आपस में रिएक्शन करवा दिया, तो एसिड का मिक्सचर का जितना भी एसिड है ना सबका इक्विवेलेंट को एक साथ जोड़ो और बेस वाले को एक तरफ कर दो, सबको जोड़ दो और दोनों एसिड का और बेस का बराबर कर दो, जो अननोन है वो मिल जाएगा। नोट कीजिए। अगला question, calculate value of x in H three P O X if its 1 mole requires 1 mole, या फिर इसका अलग से लिख दिया 40 ग्राम लिख दिया, 40 ग्राम ऑफ NaOH for titration. क्या निकालना है? ये थोड़ा डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन हो गया, थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन हो गया। H three P O X क्या लगता है, एसिड है यार, हाइड्रोजन फास्फोरस और ऑक्सीजन, जो एच पी ओ फास्फोरस और ऑक्सीजन वाला हाइपोफॉस्फोरस, ये सब जो एसिड हम लोगों ने पढ़ा था, phosphoric acid, hypophosphoric acid, phosphorus acid, ये सब जो पढ़ा था उसी में से कोई होगा, या तो H three P O two होगा, H three P O three होगा, H three P O four होगा, यही सब होगा। वही एक्स फाइंड आउट करना है कि 2 है कि 3 है कि 4 है, यानी एसिड है, ये बात पक्की है, जिसका कि एक मोल 40 ग्राम NaOH के साथ कंप्लीट रिएक्शन के लिए चाहिए, तो एक्स कैसे मिलेगा? क्या लगता है किसकी बात कर रहा, मोल की बात कर रहा। और ये मास दिया तो यहां से भी क्या निकाल लोगे, मोल निकाल लोगे, इसका मोल कैलकुलेट करोगे, है कि नहीं? तो NaOH का मोलर मास 40, सोडियम का 23, इसका 16, एक, यानी इसका अगर मोलर मास निकालोगे, मॉलिक्यूलर वेट, तो कितना होगा, सोडियम का 23, इसका 16, हाइड्रोजन का 1, तो सबको जोड़ोगे तो 40। बहुत बार निकालना सिखाया मोल कॉन्सेप्ट में सबका मोलर मास। तो मॉलिक्यूलर वेट 40 है, यानी एक मोल है NaOH का, है कि नहीं? यानी एक मोल NaOH के साथ उस एसिड का भी एक ही मोल चाहिए, तो एक्स का वैल्यू क्या होगा? तो एसिड और बेस का रिएक्शन है, कौन सा फॉर्मूला लगाओगे भाई? नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स को बराबर करोगे, तो इक्विवेलेंट लगाओगे तो मोल गुने एन फैक्टर, यानी बेसिकली हमको एच थ्री पी ओ एक्स का एन फैक्टर मिल जाएगा। एन फैक्टर के ज्ञान होने से ही ना एक्स का वैल्यू तुमको मिलने वाला है। ठीक है, क्वेश्चन थोड़ा सा है, क्या करेंगे, इक्विवेलेंट लिखा, किसका, H three P O X का, किसके इक्विवेलेंट के बराबर होगा, इक्विवेलेंट ऑफ NaOH। कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, मोल की बात करा तो मोल गुने एन फैक्टर, ये लिख दिया एच थ्री पी ओ एक्स के लिए। इधर क्या, इधर भी मोल गुने एन फैक्टर, एक किसके लिए लिख दिया, NaOH के लिए। इसका मोल एक मोल, एन फैक्टर हमको पता नहीं है, एन फैक्टर इसका हमको पता नहीं है, एन फैक्टर 1 ऐसे ही हम लिख लीजिए, ये मिलने वाला है। नंबर ऑफ मोल NaOH का एक मोल नजर आ रहा है 40 ग्राम, मोलर मास 40, तो तुमको मोल मिल गया NaOH का 1 मोल। मोल कैसे निकालते हो, mass upon molar mass, mass upon molar mass, यानी एक मोल गुने एन फैक्टर, NaOH में एक ही OH माइनस है तो एन फैक्टर 1, यानी बेस के लिए 1 हो गया। तो एन फैक्टर तुम्हारे पास एच थ्री पी ओ एक्स का मिल गया 1 के बराबर। अब तुमको पता है कि जितना H plus होता है सब गायब होता है, कभी कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन का प्रोसेस एसिड और बेस में हो रहा है तो 100% उसका H plus जाएगा। तो अब तुम्हारे पास जो चॉइस है H three P O X में क्या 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 हो सकता है, एक हो सकता है H three P O four, एक हो सकता है H three P O three, एक हो सकता है H three P O two. यही तीन तरह का तो एसिड था, है कि नहीं। अब बताए थे कि इसका एन फैक्टर तीन होगा, तीनों एच प्लस इसका गायब होता है। जाना पड़ेगा एन फैक्टर एसिड और बेस वाला में डायग्राम बना करके बताया था। इसका एन फैक्टर रिएक्शन में कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन केस में दो ही होगा, और इसका N factor H three P O two का हाइपोफॉस्फोरस एसिड, इसका एन फैक्टर एक ही हो सकता है, यानी कि ये वाला तो नहीं है, ये वाला भी नहीं है। N factor H three P O two का वन होता है, यानी यही वाला केस है। तो अब कंपेयर करो H three P O X यही H three P O two था, तो एक्स का वैल्यू किससे मैच कर रहा है, दो से, तो एक्स का वैल्यू मिल गया दो के बराबर। यानी ऐसे क्वेश्चन थोड़े ट्रिकी क्वेश्चन होते हैं, वो आपको बढ़िया से आने चाहिए, है कि नहीं, नोट कीजिए। अगला जो क्वेश्चन है ये IIT एडवांस में पूछ चुका है, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, लेकिन ऐसा क्वेश्चन ऐसा नहीं कि IIT एडवांस में ही पूछता है, ऐसा क्वेश्चन JEE मेंस में और NEET में भी पूछ सकता है। कभी-कभी IIT एडवांस में जो क्वेश्चन आ चुका है ना, तो वो NEET में भी पूछ देता है बाद में, वही क्वेश्चन एकदम बिल्कुल वैसा ही, और JEE मेंस में भी पूछ देता है। क्वेश्चन में कहता है an aqueous solution of 6.3 gram of 6.3 gram mass दिया हुआ है, 6.3 ग्राम ऑफ ऑक्सैलिक एसिड डाइहाइड्रेट। तो ऑक्सैलिक एसिड डाइहाइड्रेट तुमको पता होना चाहिए ऑर्गेनिक CHEMISTRY से ना, ये होता है ऑक्सैलिक एसिड डाइहाइड्रेट की बात करेंगे तो oxalic acid C double O H, C double O H, H two C two O four, ये होता है ऑक्सैलिक एसिड। डाइहाइड्रेट का मतलब इसमें दो मॉलिक्यूल पानी का भी है, तो उसी को हमने ऐसे लिख दिया H two C two O four dot two H two O. तो ऑक्सैलिक एसिड डाइहाइड्रेट का मास ले लिया, कितना ग्राम, 6.3 ग्राम ये कहता है, और इसको 250 एम एल पानी में डाल दिया, यानी बेसिकली कहो कि इतना पानी डाला जिससे कि वॉल्यूम 250 एम एल तैयार हो गया। एसिड सॉल्यूशन है, एसिड है भाई, ऑक्सैलिक एसिड है, 250 एम एल 6.3 ग्राम डाल दिया, तो क्या मिल जाएगा यहाँ से, नंबर ऑफ मोल मिल गया कि 250 एम एल में कितना मोल इसका है। तो पूछता है the volume of 0.1 normal NaOH required to completely neutralize 10 ml of this solution. अब ये 250 एम एल का पूरा का पूरा नहीं लिया, इसमें से निकाल लिया 10 एम एल, 10 ही एम एल निकाला है टाइट्रेशन के लिए, 10 एम एल निकाला है, है ना, 10 M L of this solution, यानी 10 M L of acid solution. कौन सा एसिड, यही जो ऑक्सैलिक एसिड है, इसका टाइट्रेशन के लिए यहां पर डाल दिया क्या, 0.1 नॉर्मल NaOH।
अब इसका वॉल्यूम पूछता है कि कितना वॉल्यूम लेना चाहिए जो जिसमें कि 10 एम एल एसिड सॉल्यूशन के साथ पूरा का पूरा NaOH react कर जाएगा, ये पूछता है। ब्लैंक मतलब इसमें तुम्हें वॉल्यूम लिखना था एम एल में। तो कैसे करेंगे? तो पहले क्या करेंगे कि यहां पर नंबर ऑफ मोल कैलकुलेट कर लेंगे। ऑक्सैलिक एसिड डाइहाइड्रेट का 250 एम एल में कितना मोल है, तो 250 एम एल में इतना मोल, तो 10 एम एल में कितना मोल। यहाँ हमको मोल एसिड का मिल गया, तो इसका मोल मिल गया, उसका नॉर्मेलिटी पता है। तो अगर मोल तुम्हारे पास मिल गया तो नंबर ऑफ इक्विवेलेंट के लिए क्या फार्मूला होता है? मोल गुने एन फैक्टर। और अगर नॉर्मेलिटी दिया तो क्या फार्मूला? नॉर्मेलिटी गुने वॉल्यूम, दोनों का इक्विवेलेंट बराबर कर देंगे, आंसर आ जाएगा। तो सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पर नंबर ऑफ मोल निकालो, मोल ऑफ एसिड है ना। कैसे निकालोगे भाई? मास दिया हुआ है, मोलर मास से डिवाइड करते हैं, तो इस कंपाउंड का मॉलिक्यूलर वेट निकालोगे। निकालने आता है कि नहीं? बहुत बार निकालना सीखा है। जोड़ेगा तो 126 आएगा। हाइड्रोजन का पहले H two C two O four का निकालेगा, सोलह चौका चौंसठ, बारह दूना चौबीस प्लस दो, इसको जोड़ दिया, और अठारह दूना छत्तीस जोड़ेगा तो 126 आएगा। तो डिवाइड बाई 126 क्या मिल गया? नंबर ऑफ मोल किसका? एसिड का। लेकिन ये तो अढ़ाई सौ एम एल में सोल्यूशन में था, हमारे पास जो टाइट्रेशन के लिए इसमें से निकाला गया ना, अढ़ाई सौ एम एल नहीं बल्कि दस एम एल, तो क्या यहाँ पर नंबर ऑफ मोल एसिड का निकाल पाओगे? मोल ऑफ एसिड कितना मोल होगा बच्चे? तो 6.3 बटा एक सौ छब्बीस इतना मोल था अढ़ाई सौ एम एल में, तो एक एम एल में कितना होगा? बटा अढ़ाई सौ। तो कितना एम एल तुम्हारे पास है? दस एम एल में कितना होगा? तो गुने दस। क्या इसको सॉल्व कर पाएंगे? बिल्कुल सॉल्व कर लेंगे। ये कितना हो जाएगा? 63 गुना करोगे, दो से कैंसिल हो गया, यानी एक बटा दो सौ पचास गुने दो, यानी दो सौ, हाँ, पाँच सौ, फाइव हंड्रेड। कैलकुलेट कर लोगे, ये 63 हो गया, ये दो से कट जाएगा तो अढ़ाई सौ गुने दो, यानी एक बटा पाँच सौ क्या मिला? मोल मिला। किसका? एसिड का। अब तो काम आसान हो गया। क्या बराबर करते हो? नंबर ऑफ इक्विवेलेंट। अगर वॉल्यूम तुमको लेना है एमएल में, वॉल्यूम एमएल में पूछा था, ये वॉल्यूम जो पूछा था एमएल में पूछा था कितना है, तो मिली इक्विवेलेंट कहेंगे। तो इसका भी मिली, मिली तुम्हारे पास मोल दिया हुआ है, तो एन फैक्टर से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या मिलेगा? इक्विवेलेंट। तो मिली इक्विवेलेंट के लिए क्या करोगे? मिली इक्विवेलेंट के लिए आप क्या करेंगे कि 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे। देखो दो तरीका है, या तो इक्विवेलेंट में ही सॉल्व कर लो, सब जगह इक्विवेलेंट लिखो, या तो दोनों तरफ मिली इक्विवेलेंट लिखो। तो चलो हम इक्विवेलेंट में ही करते हैं, तो यानी जितना इक्विवेलेंट एसिड का होगा उतना ही इक्विवेलेंट किसका होगा? बेस का होगा। अब एसिड का तुम्हें क्या पता? मोल पता, तो इधर क्या फॉर्मूला लगाओगे? मोल गुने इसका एन फैक्टर, वन वन कर दिया। बेस का क्या दिया? नॉर्मेलिटी दिया, तो 0.1। या इसके लिए क्या फॉर्मूला लगाओगे? पहले फॉर्मूला लिख लो, नॉर्मेलिटी गुने वॉल्यूम, एन गुने भी, एन टू कह दिया, we to कह दिया, जो चीज़ दिया उसके अनुसार फॉर्मूला लगा दिया।
अब वॉल्यूम चूंकि यहाँ मोल लिख रहे हो, एन फैक्टर लिख रहे हो, तो इक्विवेलेंट है, इधर भी इक्विवेलेंट है, तो वॉल्यूम लीटर में है ना, लीटर में ये वॉल्यूम जो होगा लीटर में आने, यानी आंसर तुम्हारे पास लीटर में आने वाला है। तो इसको सॉल्व करते हैं। मोल तुम्हारे पास उस एसिड का मिल गया एक बटा पाँच सौ, है ना, मोल है। और एन फैक्टर कितना एच प्लस है, दो एच प्लस है, तो दो एच प्लस के अनुसार इसमें कितने एच प्लस है, दो एच प्लस है, तो दो एच प्लस का मतलब एन फैक्टर कितना हो गया, दो हो गया। तो एन फैक्टर दो मोल गुने एन फैक्टर। अब नॉर्मेलिटी तुम्हारे पास बेस का दिया हुआ 0.1 और वॉल्यूम हमको पता नहीं है, तो यहाँ से जो वॉल्यूम आपके पास मिलने वाला है वी, वो किससे मिलेगा, लीटर में। कितना मिलेगा, दो बटा पाँच सौ गुने zero point one litre, litre यानी बेसिकली दो बटा पचास लीटर। एम एल में अगर आंसर पूछता है तो एक हज़ार से गुना कर दो, यानी दो गुने एक हज़ार बटा पचास M L, zero zero cancel कर देना, यानी बीस दुना बीस पाँच सौ, बीस दुना चालीस एम एल, फोर्टी एम एल। तो आंसर कितना हो गया, चालीस एम एल के बराबर, यही आंसर हो गया। पहले चेक करने दो कि नीचे वाला लिख, लिखा जो मैंने है वो आ रहा है कि नहीं कैमरे में। थोड़ा सा मैं इसको पीछे करूं, अब आ रहा है, है ना, चालीस एम एल। समझ बात आई क्या किया, ये क्वेश्चन जो है बड़ा इंटरेस्टिंग है। पहले क्या किया कि कुछ मास ले लिया ऑक्सैलिक एसिड का 6.3 ग्राम। अब ऑक्सैलिक एसिड का तुमको फार्मूला लिखा नहीं था, फार्मूला ये तुमको आना चाहिए ऑर्गेनिक CHEMISTRY से, बहुत बार तो हमने भी सिखाया है। ये होता है ऑक्सैलिक एसिड डाइहाइड्रेट। मास दिया है, नंबर ऑफ मोल निकाल लिया, मोलर मास 126 से डिवाइड करके मोल मिला, और इसका अढ़ाई सौ एम एल सॉल्यूशन बनाया। अब अढ़ाई सौ एम एल का पूरा का पूरा टाइट्रेशन नहीं करवाया, इसमें से निकाला कितना, दस एम एल। तो दस एम एल के अनुसार कितना हमको वॉल्यूम एन ओ एच का चाहिए जिसका कि नॉर्मेलिटी हमको पता है, ये पूछता है। तो यहाँ पर जो एसिड का इक्विवेलेंट होगा दस एम एल सॉल्यूशन में, वो बेस के इक्विवेलेंट के बराबर होगा। यही तो कॉन्सेप्ट लग रहा है, नंबर ऑफ इक्विवेलेंट बराबर होगा। अब चूंकि यहाँ आपको हमको मोल पता है तो मोल गुने एन फैक्टर फार्मूला लगाया, और इसका हमको नॉर्मेलिटी पता है तो फार्मूला नॉर्मेलिटी गुने वॉल्यूम लगा दिया। यहाँ मोल मिला एसिड का अढ़ाई सौ एम एल में, तो ऐकिक नियम से एक एम एल के अनुसार निकाला और दस एम एल के अनुसार दस से गुना कर दिया, तो हमारे पास नंबर ऑफ मोल मिल गया। N factor H two C two O four में दो एच प्लस है तो एन फैक्टर दो, एन फैक्टर से दो से मल्टीप्लाई कर दिया, मोल गुने एन फैक्टर, और इसका फार्मूला नॉर्मेलिटी गुने वॉल्यूम। तो नंबर ऑफ इक्विवेलेंट इधर भी इधर भी, तो वॉल्यूम किसमें मिलेगा, लीटर में। अगर एम एल में पूछता है तो लीटर में आ चुका है, एक हज़ार से गुना कर दो तो एम एल में तुम्हारे पास आंसर मिल गया। ये IIT एडवांस में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ चुका है, नोट कीजिए।
अगला क्वेश्चन है, calculate volume of 2 molar H two S O four solution which will completely neutralize 5 gram equimole Na2 equimole, neutralize 5 gram mixture of 5 gram mixture लिखो, 5 gram mixture of equimole Na2CO3 and NaHCO3। पहले क्वेश्चन को समझना है। हमारे पास एक मिक्सचर है, है ना, मिक्सचर में दो बेस प्रेजेंट हैं, एक तो Na2CO3 है, पता होना चाहिए कि सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट ना बेस होता है, ब्रॉन्स्टेड बेस होता है, H plus एक्सेप्ट करने वाला होता है, ये भी H plus accept करता है, ये भी H plus accept करता है, तो ऐसा बेस को हम लोग बोलते हैं ब्रॉन्स्टेड बेस। याद है? नहीं याद है तो एन फैक्टर जहां सिखाया था ब्रॉन्स्टेड बेस का, वहां जाकर देखोगे, ये भी बेस है, ये भी बेस है। तो दोनों को मिला करके कहता है कि दोनों को मिला करके जो वजन है 5 ग्राम के बराबर है और दोनों का मोल बराबर है, यानी यह यदि x मोल है तो ये भी x मोल ही होगा, दोनों का मोल बराबर है। अब इस पूरे मिक्सचर में बेस का मिक्सचर है जिसमें दो बेस है, इसमें क्या डाला, H2SO4 डाला, 2 मोलर H2SO4 डाला, तो इसका वॉल्यूम कितना होगा ये पूछता है। तो क्या करोगे, यही तो कॉन्सेप्ट है, जितना इक्विवेलेंट एसिड का उतना ही इक्विवेलेंट बेस का। लेकिन इक्विवेलेंट निकालने के लिए हमको इसका मोल पता होना चाहिए, तभी ना मोल गुने एन फैक्टर, मोल गुने एन फैक्टर कर लेंगे, यानी एन फैक्टर भी हमको जरूरत पड़ेगा। तो सोडियम कार्बोनेट का सिखाया था दो एच प्लस एक्सेप्ट करता है, तो इसका एन फैक्टर 2 है, और सोडियम बाइकार्बोनेट का एन फैक्टर एक ही एच प्लस एक्सेप्ट कर सकता है, एन फैक्टर 1 है। सर ये डायरेक्ट कैसे लिख दे? डायरेक्ट नहीं, ये एन फैक्टर जब हमने ब्रॉन्स्टेड बेस का, बेस का जब सिखा रहे थे तो उसमें ब्रॉन्स्टेड बेस का सिखाया था, वहाँ दोनों सिखाया था कि इसका एन फैक्टर दो, दो एच प्लस एक्सेप्ट कर सकता है, एक एच प्लस एक्सेप्ट कर सकता है, इसका एन फैक्टर 1 होगा और इसका एन फैक्टर 2 होगा। कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन के केस में जितना मैक्सिमम एच प्लस एक्सेप्ट कर सकता है वो इसका एन फैक्टर होगा। यानी एक्स मिल जाए, मोल मिल जाए, ऐसे सोचोगे मोल मिल गया तो मोल गुने एन फैक्टर, मोल गुने एन फैक्टर, दोनों का इक्विवेलेंट को जोड़ देंगे और एसिड के इक्विवेलेंट के बराबर कर देंगे तो आंसर आ जाएगा। अब यहां पर बात कह रहा है कि दोनों को मिला करके वजन 5 ग्राम के बराबर है, तो क्या करोगे, मास निकालते हैं, इसका मास, इसका मास, इसका कितना गिवन, मोल तुमने लिखा एक्स, तो मास कैसे निकालते हो, मोल गुने मोलर मास। सोडियम कार्बोनेट का मोलर मास 106 निकालोगे तो सोडियम का 23 होता है, तेईस दूना छियालीस प्लस बारह प्लस ऑक्सीजन का सोलह तीन अड़तालीस जोड़ेगा तो 106। ये मास मिल गया N A two C O three का।
सोडियम बाइकार्बोनेट का मोलर मास चौरासी, सोडियम का तेईस, इसका एक, कार्बन का बारह, ऑक्सीजन का सोलह अड़तालीस जोड़ेगा तो एटी फोर, और एक्स मोल है तो मोल गुने मोलर मास, मोल गुने मोलर मास, दोनों को मिला करके पाँच ग्राम के बराबर है। एक्स सॉल्व कर लिया, एक्स का वैल्यू आ गया एक बटा अड़तीस, इतना मोल। ये किसका मोल मिला? अरे दोनों का मोल तो बराबर है, तो दोनों का मोल कितना मिला? एक बटा अड़तीस मोल। यानी आपको यहाँ मोल कॉन्सेप्ट भी अप्लाई करना पड़ गया है कि नहीं। अब मोल मिल गया तो अब क्या करना है, अब क्या करेंगे, अब इक्विवेलेंट को बराबर कर देंगे। जितना इक्विवेलेंट एसिड का होगा उतना ही इक्विवेलेंट बेस का होगा। अब बेस में तुम्हारे पास दो बेस है, कौन कौन बेस है? एक तो बेस है N A two C O three और दूसरा बेस है सोडियम बाइकार्बोनेट, और दोनों का मोल मिल गया है एक बटा अड़तीस। तो इक्विवेलेंट एसिड का कौन सा फार्मूला? मोलारिटी गुने वॉल्यूम गुने एन फैक्टर। अब देखो यार, इतना तुमको पता चल चुका है, इतने न्यूमेरिकल कर चुके हैं, हम बार बार फार्मूला नहीं लिखेंगे, आपको पता चल गया क्या दिया। मोलारिटी कितना, दो, वॉल्यूम हमको पता नहीं है, भी मान लिया। और N factor H two S O four का कितना एच प्लस है, दो, तो एन फैक्टर दो। कौन सा फार्मूला? मोलारिटी गुने वॉल्यूम गुने एन फैक्टर, है कि नहीं? एसिड के लिए लगा दिया। इधर क्या इक्विवेलेंट बेस का किस कौन सा बेस है, N A two C O three, कितना मोल है, एक बटा अड़तीस, तो मोल गुने एन फैक्टर, एन फैक्टर बताया इसका दो, प्लस एक बटा अड़तीस ये मोल सोडियम बाइकार्बोनेट का और इसका एन फैक्टर वन, तो मोल गुने एन फैक्टर, मोल गुने एन फैक्टर, ये सोडियम कार्बोनेट का है, सोडियम बाइकार्बोनेट का, दोनों को जोड़ दिया, दोनों का इक्विवेलेंट आ गया। ये बेस का इक्विवेलेंट हुआ, ये एसिड का होगा, तो दो और एक तीन, तीन बटा अड़तीस ये इक्विवेलेंट बेस का और ये इक्विवेलेंट एसिड का। तो वॉल्यूम यहाँ से तुम्हारे पास मिल गया तीन बटा अड़तीस एन गुने दो दूना चार, है कि नहीं? इतना जो आएगा किसमें आएगा? लीटर में। सर ये लीटर में कैसे आएगा, एमएल में क्यों नहीं? अरे इक्विवेलेंट हर जगह लिखे हो ना, ये इक्विवेलेंट लिखा, इक्विवेलेंट लिखा, तो यहाँ भी इक्विवेलेंट के लिए वॉल्यूम किसमें, लीटर में। तो आंसर जो तुम्हारे पास आएगा किसमें आएगा, लीटर में आएगा। समझ में आया हमने क्या किया? इसमें नॉर्मल वाला जो तुम बेस पढ़ रहे थे ओ एच माइनस वाला वो नहीं है, ये एच प्लस एक्सेप्ट करने वाला बेस है, ये पता होना चाहिए। Sodium carbonate, sodium bicarbonate, Bronsted base है, ये एक एच प्लस एक्सेप्ट करता है, ये दो, सॉरी ये दो करता है, ये एक करता है, इसका एन फैक्टर वन, इसका एन फैक्टर दो, दोनों को मिला के पाँच ग्राम है, दोनों का मोल बराबर है, तो एक्स मोल मान लिया, एक्स मोल मान लिया, इसका मास निकाला एक्स गुने इसका मोलर मास एक सौ छः, इसका मोल एक्स गुने इसका मोलर मास एक सौ एटी फोर, और दोनों का मास को हमने जोड़ दिया पाँच ग्राम के बराबर, एक सॉल्व कर लिया एक बटा अड़तीस, तो मोल गुने मोलर, मोल गुने N factor N A two C O three के लिए, मोल गुने एन फैक्टर सोडियम बाइकार्बोनेट के लिए, इक्विवेलेंट सोडियम बाइकार्बोनेट का, ये सोडियम कार्बोनेट का, ये दोनों मिला के बेस का इक्विवेलेंट हो गया। इधर एसिड के लिए कौन सा फार्मूला, तो मोलरिटी गुने वॉल्यूम गुने N factor H two S O four में दो एच प्लस एन फैक्टर दो, तो वॉल्यूम तुम्हारे पास मिल गया लीटर में। नोट कीजिए। तो ये था एसिड बेस टाइट्रेशन।
ठीक है बच्चे, आज के लिए इतना ही। जम के पढ़ाई कीजिए। Thank you very much.